दोस्तों, आज जो ये सर्किट मैंने बनाया है ये एक remote operated on off switch circuit है। और दोस्तों, इस सर्किट को बनाने के लिए मैंने टोटल 6 कंपोनेंट्स इस्तेमाल किया है। एक BC547 transistor, एक TTP223 touch sensor module, एक TSOP, एक 6 वोल्ट Relay, एक 10 UF 25 volt capacitor और एक 1M register. उसके बाद देखिए, इस ट्रांजिस्टर का एमिटर पिन मैंने इस मॉड्यूल के नेगेटिव पिन के साथ और इस ट्रांजिस्टर का बेस पिन मैंने इस मॉड्यूल के आउट पिन के साथ ऐसे कनेक्ट कर दिया है। उसके बाद इस ट्रांजिस्टर का कलेक्टर पिन मैंने Relay के इस पिन के साथ ऐसे कनेक्ट किया है। उसके बाद इस टीसॉप का पॉजिटिव पिन मैंने इस मॉड्यूल के पॉजिटिव पिन के साथ और इस टीसॉप का नेगेटिव पिन मैंने इस मॉड्यूल के नेगेटिव पिन के साथ ऐसे कनेक्ट किया है। उसके बाद इस कैपेसिटर का नेगेटिव पिन मैंने इस टीसॉप के नेगेटिव पिन के साथ और पॉजिटिव पिन मैंने इस टीसॉप के आउट पिन के साथ ऐसे कनेक्ट कर दिया है। उसके बाद इस 1M register को मैंने इस मॉड्यूल के इस पिन के साथ और इस टीसॉप के आउट पिन के साथ ऐसे कनेक्ट किया है। उसके बाद दोस्तों देखिए, इस मॉड्यूल का पॉजिटिव पिन और Relay के इस पिन को मैंने एक तार के द्वारा एक साथ ऐसे कनेक्ट कर दिया है। तो दोस्तों, इस तरीके से मैंने इस सर्किट को बनाया है। तो चलिए अब हम इस सर्किट को चेक करके देखते हैं।